अपनर का दिन रात बरसेगा प्यार पूरी दुनिया छोड़ करके प्यार होगा सर्व तुम्हारा सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ी मुसीबत तब आती है जब प्यार, रिस्ता, रिलेशन, संबंध और विवाह टूपता है अब देखें, ये सारी के सारी बिवस्थाइं बहुत बड़े स्तर पर चल रही है इसका सूत्रधार डिफिनेटली मैं हूँ लेकिन इसकी सफलता का पूरा का पूरा श्रे आपको जाते हैं आज मैं कह रहा हूँ सुबह उठकर खास तोर से शनिवार की बात कर रहा हूँ बैसे मंगलवार अभिवार इत्यात्वी भी किया जा सकता है लेकिन शनिवार बहुत खास है शनिवार को सुबह उठकर के ये चीद चखलेना पूरी दुनिया से लड़ चायेगा आपका पूरा बिष्ट छोड़कर सिर्फ होगा तुम जो चाहोगे वो सब संभव होगा तुम जैसे चाहते हो जो भी चाहते हो वो सब संभव किया जा सकता है सब संभव बनाया जा सकता है सारी की सारी चीज़े तुमारे इसाप से करी जा सकती है आपको कुछ खास नहीं करना, ये वस्तु चक लिनी है मात्र, ज़द भी आपने पुराने समय में ऐसा सुना होगा, बोले अमरचक के आए हो क्या, तो तमें कोई दुख नहीं मिलेगा, भाई इन्होंने तो अमरवती चक ही हुई है, इन्हें तो कोई रोग लगेगा ही नहीं अरे भाई इनको कैसे कोई करस्थ हो सकता है, ये तो उपर से कुछ खा के आए है न, इन्हें तो भगबान में अपने हाथों से कुछ खिलाया होगा, ऐसी बड़ी सारी कहावते हम बच्पन से संते चले आ रहे हैं, वो कौन सी अमरोती है, वो कौन सी वस्तु है, वो कौन सा प्रेने मातर से पुरा जीवन ठीक हो जाता है, घर की दलिद्रता की बात हो या धन बैभाव संपत्ती बढ़ानी की बात हो, जीवन में रोग से मुक्त होना हो या हमेशा सुखी और संब्रद्दसाली जीवन जीना हो, बहुत सारा प्रेम पाना हो या अपने प्यार को किसी सबक सिखा के अच्छा मार्ग दिखा के अपना बनाना हो या जीवन प्रियंत के लिए उसका बन जाना हो, अब ये बाते प्यार और रिष्टे और रिलेशन्सिप में विवा हमें सब में बराबर बराबर इस तर परकात करती है, इसमें कोई भी चीज एक दिशा में काम नह समझने की कोशिश करिए कि आज का उपाय बहुत चोटा है, उसके पीशी का रिसर्च बहुत बढ़ा है, उसके पीशी की पूरी की पूरी ब्रबस्था बहुत बड़ी है, आपने सुना होगा और ऐसा जानते भी होंगे हिंदू परंपराउं के आधार पर सब लोगों को य की बात पता है कि हम वर्ष में एक दिन ऐसा आता है जिसमें आमले की पूझा करते हैं, आमले के ब्रख्श के नीचे भूज़र करते हैं, उपरब है एक प्रंपरा है, एक सिस्टम है, एक वेवस्था है, उसे ऐसा मान दिया जाया करता है। लोग कहते हैं कि जो लोग आमले का निरंतर सेवन करते हैं उनके जीवन में रोग आल्मोस्ट समझत हो जाता है या कम लगता है लोग कहते हैं कि आमले को अगर आप रेगुलर सेवन में डाल दें वैसे तो इसे अमरत्फिल कहते हैं आमलेको शम्सकर्ट में और बेद में खास तोर से आयुर्वेद में इसे अमरत्फल के नाम से जाना जाता है अगर आप इसे निरंतर सेवन करते हैं तो दुनिया के जितने भी लोगें कहते हैं अलोवीना और ये रगुलर अगर लिया जाए तो इस तरियों की जितनी भी परस प्रविश्वास करें इस मामले में और इसका प्रियोग करें इस्तरियों से समंदित किसी भी रोग हो और पुरुस्तों के परसनल जितने भी रोग है या उदर समंदी किसी का रोग हो पेट का ब्लेड का कोई रोग हो मस्तिस का कोई रोग हो सरदर्द का कोई रोग हो कि हमे तक चाए ना पीलो, जब तक ये ना खालो, जब तक वो ना करेंड़ो तक थीख नहीं हुदा. जिन ॐखों का comfort cation ठीक नहीं रहता, उन सब चीजों में आवला भुत फाइदा करता है. आवले की अपनी बहुत अदभुत महिमा है. आज हम सच्चमी आउले के बारे में ही बात कर रहे हैं लेकिन ये जो उपाय है ये एक डोटका है और एक ऐसी विवस्ता है जिससे सीथा फल भीता है अभी तक हम उसकी महिमा मंदन कर रहे थे बापको बता रहे हैं यसे कैसे चखना है और क्या करना है जो करने से आपका अपने जीवन में प्यार बढ़ सकता है अज मैं कहरा हूं कि इस एचखने से हमेजा ख्लिठी कोजरण सब्सक्राइब Micka सुभे संगवार के दिन पूरी तरह से शनान थ्यान इत्यादी करके सब पूझा पाठ जब आपका समाप्त हो जाए तब तक कुछ खाईएगा पीज़ेगा नहीं अब आपको लेना है एक आवला आवले में अलग अलग फाकिया होती जितनी फाकिये हैं हर फाकिये में आपको एक दात चुभा के उसे कट करना है और खाते जाना है अब ये जूठा आवला जो बचा इस जूठे आवले में आपको करना क्या है एक जूठे आवले को एक बरतन में किसी भी ग्लास में कटोरी में लोटे में मीठे पानी के अंदर डाल करके अपने उपन से साथ बार उतार करके अपनी मुनों का अबना अपने प्यार का नाम ले करके अपनी इस्ट की शद्धी समझ करके और गुरू को पड़ाम करते हुए इस जल को सहीत आंवले किसी भी बड़े पेड़ पर या किसी सुनसान जगे में मिट्टी में फेक दे मात्र इतना करने से आपके जीवन में बहुत परिवरतना आएगा ये ऐसा अत्भुत से यूग है जिसे देवताओं ने करकर के लाब लिया है तुम तो ये इंसान हो तुमें क्यों नहीं बेनी फिट मिलेगा बहुत को सुचाईए मुस्कुराईए सुन्दर बड़िये हर आदे घंटे में पडाम करके पानी बीजे और अपना ख्याल रखे आपको सकारात मखुना है आपको अच्छा चिंतन करना है क्यों रोते हो क्यों कमजोर पढ़ते हो कमजोर पढ़ने से काम नहीं होगा काम और खराब होगा कटवाए नपाद पटेड़े गए सदा सीधों प्यारे चलाए गए सिंग का बाल नबाका हुआ बकरे की बली ही चलाई गई ध्यान रखना तबे सिंग बनना है बकरा नहीं शेर नहीं और शेर बनने है कमजोर पढ़ने है हारना थोड़ी जितना है न जितने के लिए आगे बढ़िए ओम नमस्षिवाए